Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे Cet जो एग्ज़ाम है उसके ऊपर। Cet की शर्तें व ग्रुप सी के 11,000 पदों के नियमों में विरोधाभास हो गया भाई, और ये परीक्षा अटकी है। यहाँ पे ध्यान देने की बजाय पहले यहाँ से पढ़ते हैं। जो Cet परीक्षा है उसमें अब एक और बाधा आ गई है। अलग-अलग विभागों के ग्रुप सी के करीब चार ग्यारह हज़ार तकनीकी पदों के लिए नियम स्पष्ट ही नहीं है। स्थिति यह है कि सरकार की ओर से Cet के लिए लगाई गई शर्तें और तकनीकी पदों की शैक्षणिक योग्यता आपस में विरोधाभास है। सुनो ये क्या बोल रहा है, मैं बता रही हूँ। जैसे टेंथ लेवल पे ग्रुप डी, प्लस टू लेवल पे ग्रुप सी, लेकिन ट्वेल्थ लेवल पे ग्रुप सी की कुछ ऐसी पोस्ट हैं जो कि टेक्निकल पोस्ट हैं, और जो लोग भाई डिप्लोमा आईटीआई कर रखा है या पॉलिटेक्निकल कर रखा है तो उनको एज सेम टू ट्वेल्थ ही रखा जाएगा। ये इनकी Hssc ये कह रही है, लेकिन सरकार जो है वो ट्वेल्थ को रिकमेंड कर रही है यहाँ पे। तो इस चीज़ को लेकर थोड़ा सा यहाँ पे डिस्प्यूट है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने इन पदों की सूची के साथ मुख्य सचिव को पत्र लिखकर स्थिति स्पष्ट करने की अपील की है। देख सकते हैं आप ये क्या बोल रहे हैं। और हरियाणा सरकार Cet के लिए पहले ही तय कर चुकी है कि ग्रुप डी के लिए दसवीं और ग्रुप सी के लिए कर्मचारियों के लिए ट्वेल्थ बारहवीं स्तर के सवाल पूछे जाएंगे। प्रदेश के आधा दर्जन से अधिक विभागों में ग्यारह हज़ार पद हैं जो ग्रुप सी में आते हैं, लेकिन उनके भर्ती होने के लिए शैक्षणिक योग्यता कक्षा दसवीं व डिप्लोमा है। जैसे कुक और हलवाई के नियम स्पष्ट नहीं है। ग्रुप डी में कुक, हलवाई, अहलमद आदि के नियम स्पष्ट नहीं है। कुक के लिए यह नियम है कि वह खाना बनाना जानता हो, पढ़ा लिखा हो, लेकिन कितनी कक्षा तक ये क्लियर नहीं है। Cet के नियमों के तहत ग्रुप डी में नौकरी के लिए इनको दसवीं कक्षा स्तर की लिखित परीक्षा पास करनी होगी और शर्त यह है भी कि सामान्य वर्ग के कैंडिडेट को फिफ्टी परसेंट और शेड्यूल या रिजर्व्ड कैटेगरी के कैंडिडेट को फोर्टी परसेंट लेके आने हैं। चालक भर्ती होने के लिए योग्यता कक्षा दसवीं समेत तीन साल का अनुभव मांगते हैं। एएलएम के लिए दसवीं और दो साल का आईटीआई का डिप्लोमा मांगते हैं। इसी प्रकार वीएलडीए के लिए दसवीं के बाद दो साल का डिप्लोमा, ऑटो डीजल मैकेनिकल, ये सारी टेक्निकल पोस्ट हैं भाई। काफ़ी संख्या में ऐसे पद हैं जो ग्रुप सी में आते हैं, लेकिन योग्यता कक्षी, कक्षा दसवीं में या डिप्लोमा, इन वजहों से इन पदों के लेकर सरकार से स्थिति स्पष्ट करने के लिए अपील की है। उम्मीद है कि जल्दी सरकार का फैसला आए और इसके बाद Cet की तिथि घोषित की जाए। ये भोपाल सिंह खदरी का बयान है। उसके बाद पिछले एक साल से इंतजार कर रहे एक साल से अधिक समय से प्रदेश के नौ लाख से अधिक युवाओं को इस परीक्षा का इंतजार है। कभी कोरोना तो कभी बार बार पोस्टपोन की जा रही है। पहले ये एक्सपेक्टेड था कि भाई परीक्षा जून में होगी। आयोग का कहना है कि जैसे ही नियम स्पष्ट हो गए उसके बाद परीक्षा की तिथि आ जाएगी। संभावना है कि अब परीक्षा जुलाई के अंत या अगस्त माह के शुरू में होगी। इस परीक्षा के बाद प्रदेश में खाली पड़े पद पचास हजार पद भरे जाने हैं। सुनो मेरी बात, अब ये क्या कह रहे हैं, Hssc के चेयरमैन ये दावा कर रहे हैं कि भाई हम सरकार को, हम गवर्नमेंट को ये चीज़ लिखित में ले लेते हैं कि भाई ये जो टेक्निकल पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन है ना, इनके लिए भी कुछ ना कुछ किया जाए, और ऑब्वियसली आप लोगों के लिए ज़रूरी है, नहीं तो बाद में ना प्रॉब्लम हो जाएगी।
कक्षा परीक्षा जुलाई में हो तो भी आप मेहनत कीजिए, अगस्त में हो तो भी कीजिए, क्योंकि अगस्त के लास्ट और सितंबर के स्टार्टिंग को लेकर पंचायती चुनाव की चर्चा है कि इसमें होंगे, तो जानी नहीं चाहिए इतनी लेट, नहीं तो सितंबर लास्ट ही मिल पाएगा। ठीक है, तो अभी हो जाए तो और ज़्यादा बेटर है। आपको अपडेट कैसी लगी है बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। इसके अलावा आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट Formnotice डॉट कॉम को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके थ्रू आपको सारी अपडेट मिलती रहेंगी ऑफलाइन ऑनलाइन फॉर्म्स की, अपकमिंग रिजल्ट की, upcoming admit card, upcoming recruitment, सारी डिटेल वहाँ पे मिलती रहेंगी गाइज। और आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं through the Telegram channel and the Instagram page also. Instagram page पे फॉलो कर सकते हैं। एंड मेन चीज़ इज़ कि भाई अगर आपको अपडेट पसंद आते हैं तो प्लीज़ यूट्यूब पे सपोर्ट कीजिएगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much, thank you for watching.